भवान शिव के आराधना का महामाद स्रावन माद सुरू हो गया है और सावन के पहले दिन पहले सोंबार पर संगम नगरी प्रयाग राजवी प्राचिन काल से होने वाली गहरे बाजी घोड़ी की दोड़ आज भी शाम को हुई जिसमें प्रयावराज के साथ साथ आस पास के चिलों से आए घोड़ों ने भी दोड़ लगाई इस गहरे बाजी को मेडिकल कॉलिज मार कर आयोजित किया गया जिसमें शहर के तमाम छेतरों से घोड़े आकर भाग लिये और जोहर का परदर्शन किया इस दोड़ को देखने क जाता है और लोगों को इस दोड़ प्रत्युगिता का बेसबरी से इंतिजार रहता है इस गहरे बाजी प्रत्युगिता का आयोजिन सावन के हर सोंबार को किया जाता है जीतने वाले घोड़े को इनाम भी दिया जाता है खास बात यह है कि घोड़े के रेज की परंपरा का एक अलगी नजारा दिखाई देता है, दौड़ते हुए घोड़े हवा से बात करते हैं, उस समय का यह अध्भूत नजारा होता है, जिसका लोग कुछ चम कर आनद उठाते हैं. इसमें कई तरह के घोड़े आते हैं, इलाबाद के सब ते अच्छे अच्छे घोड़े आते हैं, और हर जिले से घोड़े आते हैं, जिनको बनाया जाता है, यहां पे अच्छे ते दौड़ाया जाता है, यह हमाई आबा बाबा के जमाने दे चली आ रही है, घुरतवारी पर इस वाजय के चकर में प्रशासन ने रेस के लिए मना कर दिया अर रास्ते भी ब्लॉक नहीं है। आफ डेख सयरों एक्ति में घोड़े भी भी ब्लॉक नहीं हुए है। तो उसके वज़े ठीश घट ना हो सकती है। लेकिन लोग उस दर्कास करेंगे कि पर सासन हम लोग के साथ दे ये पूरानी परमपरा को हम लोग सोचल डिस्टेंसिंग के साथ निभाना चाहते हैं और दूसरी चीत पर सासन हम लोग के साथ दे बर रस्ते बन कराएं ब्लॉक करें और आगले सुमार को सबसे अच्छी मनोरंजन के साथ सबस ठीय रेस की जाए